रावण के ससुराल में उतरे राम, घर-घर में प्रभु श्रीराम की तरह पूजे गए गोविल। नब्बे के दशक में प्रभु श्रीराम का नाम लेते ही मन में अरुण गोविल की छवि उभर आती है। जनता ने उन्हें राम मानकर मन में जगह दी। टीवी के सामने बैठे लोग उनके पर्दों पर आते ही आरती उतारने लगते हैं। 2024 में जब अयोध्या में श्री रामलला भव्य महल में विराजमान हो गए हैं, तब भाजपा ने अरुण गोविल को मेरठ से चुनावी मैदान में उतारा है। मेरठ रावण का ससुराल है। कहा जाता है कि रावण की पत्नी मंदोदरी यहीं की रहने वाली थी। घर-घर में प्रभु की तरह पूजे गए अरुण गोविल अब जनता से वोटों का प्रसाद पाकर लोकतंत्र के मंदिर में रामराज की पुनर्स्थापना का संकल्प लेंगे। बहत्तर वर्षीय अरुण गोविल के सामने श्रीराम के प्रति आस्था को आकार रूप देने का फिर मौका है। गोविल ने जब रामानंद सागर के रामायण धारावाहिक के लिए ऑडिशन दिया तो उनकी दावेदारी खारिज कर दी गई। परिवार के लोग राम के किरदार को चुनने के उनके फैसले के पक्ष में नहीं थे। उनका मानना था कि इससे गोविल को कॉमर्शियल सिनेमा में नुकसान होगा। रामानंद सागर ने उन्हें भरत लक्ष्मण के किरदारों की पेशकश की, लेकिन गोविल ने ठान लिया था कि वह राम ही बनेंगे। अब वह अपने गृह जनपद से उम्मीदवार हैं। जनपद का प्रेम उन्हें रामराज की पुनर्स्थापना का मौका दे सकता है। अक्सर अरुण गोविल को लोग प्रभु श्री राम मानकर पैर छूने लगते थे। कई मौकों पर अरुण के हाथ में सिगरेट होती थी। लोगों की आस्था व भक्ति आहत न हो, इसका मान रखते हुए उन्होंने सिगरेट पीना ही छोड़ दिया। अरुण गोविल ने थिएटर और बॉलीवुड में भी कई किरदारों को जिया। उन्होंने स्कूल के दिनों से ही अदाकारी की यात्रा शुरू कर दी थी। मेरठ के गवर्नमेंट इंटर कॉलेज की ड्रामेटिक सोसाइटी के भी सदस्य रहे। उन्हें 1977 में अपनी फिल्म पहेली में सहायक अभिनेता का मौका दिया। कुछ ही साल बाद राजश्री प्रोडक्शन ने तीन फिल्मों में गोविल को मुख्य भूमिका में लिया। सावन को आने दो, सांच को आँच नहीं उनकी चर्चित फिल्में रहीं। विक्रम बेताल ने शानदार भूमिका से अलग-अलग पहचान बनाई। रामायण सीरियल के करीब 30 साल बाद अरुण गोविल ने 2019 में अतुल सत्य कौशिक के लिए द लीजेंड ऑफ राम, एक शब्द एक बाण एक नारी नाटक में भी मंच पर श्री राम का अभिनय किया। नाटक के आखिरी में गोविल एक संवाद में कहते हैं, प्रजा के हित के आगे राजा शून्य हो जाता है। मंच पर उनका यह संवाद राजनीति में एक नेता के लिए कड़ा संदेश है। देखना है कि सियासी पारी में वह इस संवाद को कितना जी पाते हैं।